नमस्कार, YouTube channel ANUNIVERSE study में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि जो लाभ हानि या प्रॉफिट और लॉस के जो क्वेश्चंस हैं उनमें कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनको हम सीधे एक ट्रिक की मदद से उनको सोल्व कर सकते हैं, लेकिन आप उनको एक पुराने ट्रेडिशनल मेथड मेथड से ही उसको सोल्व करते आए हैं। तो जैसे हमारे पास क्वेश्चन है, एक बाइक को पच्चीस हज़ार रुपये में बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है। यदि उसे पैंतीस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो बाइक कितने रुपए में बिकेगी। तो अगर हम यहाँ देखें, इसमें जो पच्चीस हज़ार क्या है कि जो पच्चीस हज़ार है इसमें बेचा गया है और बेचने पर बीस प्रतिशत का लाभ होता है, और इसमें क्रय मूल्य क्रय मूल्य क्या है और कितने में खरीदा गया है ये हमें नहीं मालूम है। और उसके साथ ही उसने पूछा है कि उसे पैंतीस प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो उसको वह कितने रुपए में बेचेगा, यानी कि उसका नया क्रय मूल्य है वो भी पूछा गया है। तो हम जनरली क्या करते हैं कि जो क्रय मूल्य का फार्मूला है, जो हमें यहाँ लिखा है कि क्रय मूल्य वो क्या होता है, वो विक्रय मूल्य इंटू सौ बटे में सौ जमा प्लस माइनस लाभ या हानि। लाभ है तो प्लस हो जाएगा, हानि है तो माइनस हो जाएगा। तो यहाँ से क्रय मूल्य आ जाएगा और इस क्रय मूल्य को हम इस ये विक्रय मूल्य का जो फार्मूला है इसको यहाँ पे रख देते हैं इस वैल्यू को। तो विक्रय मूल्य क्या हुआ, क्रय मूल्य गुणा में सौ जमा माइनस लाभ या हानि प्रतिशत और बटे में सौ। तो इस क्वेश्चन को हम ऐसे सोल्व करते हैं, लेकिन ये पुराना तरीका है। तो इसके बाद हम आपको आज एक ट्रिक बताने वाले हैं, और उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अगर आपको ये ट्रिक पसंद आए तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें या कमेंट करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। अब हम देखते हैं कि ट्रिक क्या है। ट्रिक हम सबसे पहले जो अमाउंट हमें क्वेश्चन में दे रखी है, अमाउंट क्या है पच्चीस हज़ार, तो इसको हम पहले लिख लेते हैं कि पच्चीस हज़ार की अमाउंट हमें दे रखी है। अब हम देखेंगे कि उसको बीस प्रतिशत लाभ पर बेचा गया है। और एक चीज़ हम याद रखें कि जब इस ट्रिक का हम यूज़ करें कि हम मान लेते हैं कि हमारा जो क्रय मूल्य है वह सौ प्रतिशत होता है, जो क्रय मूल्य है वो हमारा सौ प्रतिशत होता है। तो इसको हमें याद रखना पड़ेगा।
अब बात क्या है कि 20% लाभ पर बेचा गया है, तो अब जो विक्रय प्रतिशत, अब जो विक्रय प्रतिशत है वो क्या हुआ, 120% लाभ है तो 100 में हमने 20 को जोड़ दिया तो हमारा जो विक्रय प्रतिशत हुआ 120%। मतलब कि 25,000 की 20% लाभ पर, मतलब 120% पर उसको बेचा गया है। तो हमें यह पता करना होगा कि 25,000 में ये जो बेचा गया है यह कितने प्रतिशत है, और वह है 120%। उसके बाद जो अमाउंट हमें दिया गया है 25,000, अब यहाँ हम लिखेंगे कि 120% था जो हमें दिया गया है, इसको हम इंटू करके इसको बटे में 120% हम लिखेंगे 120। अब हम देखेंगे कि हमें जो ज्ञात करना है वो कितने प्रतिशत हमें ज्ञात करना है। वो कितना है, वो है 35%, मतलब कि 35% लाभ है। लाभ है तो इसको हम जोड़ेंगे क्रय मूल्य में, यानी कि 100 में 35 जोड़ा तो इसको हम रखेंगे 135, और इस 135 को कहाँ रखेंगे, यहाँ ऊपर 135। अब इसको हम सोल्व करेंगे। सोल्व करने के बाद हम क्या करते हैं, इसको अगर हम डिवाइड करते हैं, जैसे इसको डिवाइड करने पे हमारे पास आता है, अगर मैं इसको 2 से डिवाइड करूं 60 और ये हमारे पास 12,500 आ गया है, और उसके बाद इसको मैं 5 से डिवाइड करता हूं तो हमारे पास क्या होगा कि पाँच बारह पंजे साठ और ये हुआ पाँच दूनी दस और पाँच सत्ते पैंतीस। तो अब यहाँ पे मेरे पास जो वैल्यू आई है वो है अट्ठाईस हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये। तो इस तरह से हम इस क्वेश्चन को एक ही स्टेप में इसको सोल्व कर सकते हैं, और उम्मीद है कि आपको यह ट्रिक समझ में आई होगी। और हमको करना क्या है इसमें, इसमें करना है कि जो क्वेश्चन में अमाउंट दी है उसका प्रतिशत रखना है यहाँ नीचे, और जिसे हमें ज्ञात करना है उसका प्रतिशत रखना है ऊपर, मतलब कि मल्टीप्लाई में। और इसको सोल्व करने पर हम आसानी से उत्तर को प्राप्त कर सकते हैं। ये ट्रिक दोस्तों बहुत काम की है, अगर आपको पसंद आई है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस ट्रिक को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और जल्द ही हाजिर होते हैं एक नई ट्रिक के साथ। धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।